एक दिन मेरी पत्नी मुझे कहने लगी आपकी बहन जब भी यहां आती है तो खर्चा डबल हो जाता है और तुम्हारी मां हम सब से छुपा कर साबुन अचार और कभी कभी तो चावल का थैला भी भर कर दे देती हैं ये सुनकर मुझे बहुत गुस्सा आया मैंने अपनी मां क कहा ये हमारा घर है कोई धर्मशाला नहीं बहन से बोलो कि कभी कभार या केवल रक्षा बंधन पर आया करें बस और आप साबुन अचार और चावल का थैला देती है ना उसको बंद करें मां चुप रही लेकिन बहन ने मेरी सारी बातें चुपके से सुन ली थी दोस्तों फिर एक समय ऐसा आया कि मेरे बड़े बेटे को कैंसर हो गया उसका इलाज कराने के लिए पैसे भी नहीं थे मेरे पास मैं बहुत परेशान था एक दिन में कमरे में अकेला बैठा रो रहा था उस वक्त बहन ने मेरे सर पर हात फेरा और कहा कि रो मत मैं हूना और अपने बै पैसे के बारे में कुछ बताना मत तुझे मेरी कसम है मैं हाथ में कंगन और पैसे पकड़े जोर-जोर से रो रहा था मेरे साथ मेरी बहन की आखें भी नम थी बहन अपने भाई को कभी भी दुख में नहीं देख सकती है इसलिए दोस्तों अपनी बहन का आदर सतकार करें व जब भी माय के आती है आप से कुछ लेने नहीं आती बलकि बो ये समझ कर आती है कि मेरा एक भाई भी है